स्टार्टप इंडिया, कॉशल विकास मिशन तथा प्रधान मंत्री मुद्रा योजना ऐसे समस्तारों के तिर्मार का प्रयास कर रहे हैं, जो दुनिया में अपनी धाक जमाई प्रधान मत्री शिनली रिमोदी ये डॉक्टर एस एन बोस की 125 जनती पर सती रनाथ बसू राक्ष्रिय मौलिक विक्यान के दुद्वारा आयोजित समारों का उखाटिर किया राक्ष्रिय बार विज्ञान कॉंग्रेस का 27 से 31 दिसंबल 2017 तक एहमताबाद में उत्सावकून आयोजित सते दरनाथ बोस ये वो नाम है जो विज्ञान की दुनिया में प्रिष्ठा का परियाय है उनकी पूरी जिंदगी अध्यापन, विज्ञान के विकास के लिए अनुसंधान तथा प्रकर्टिक अफधार्णाओं की समझ के लिए चैध्धांतिक और प्रायोगित समझ के बीच गहरा रिष्ठा इस्थापिक करने में भी थी भारत के एक महतुपूर्ण भौतिक शास्ति के रूप में सर्बोस ने 1920 के प्रारमिक दशक में क्वांटम भौत्गी के शेत्र में अपने अनुसंधानों से महतुपूर्ण योगदान दिया बोस आइंस्थीन सांफिकी की स्थापना में उनकी महतुपूर्ण भौमिका थी दो पारंपिक कड़ों में एक बोसान का नाम उनके ही नाम पर रखा गया है जिसने बोस आइंस्थीन सांफिकी की स्थापना की सतेंदरनाथ बोस्ट की 125 वी होश्टगार के अवसर पर भारत के पुधान मंत्री नरेन मोदी ने कुलकता इस्थिर एसेंट बोस्ट नेशनल सेंटर फॉर बेसिक साइंसेज में अलजित उधातन सम्हारों में वीडियो कॉंस्वेंसिन के द्वारा देश को सम्भुधित किया मानिय प्रधान मंत्री ने देश के विकास में सेंट बोस्ट के भरमूल योगदान की प्रशिंसा की उन्होंने आववान किया कि देश को सेंट काफी कुछ सीथने की आवशक्ता है उन्होंने कहा कि यूवाव में विग्ञान की पती प्यार तथा समझ बढ़ाने के लिए विज्ञान को बड़े इस्तर पर प्रोटसाहन देने की आवशर्टा है। इस दिशा में भाशा रुकावट नहीं, बल्वी सहायक होना चाहिए। देश भर के विज्ञानिकों में सतत संचार की भी आवशर्टा है, इस दिशा में तथा शोट यवब अनुसधान संस्थानों के वीच मजबूत सहीयोग के लिए तंत्र विक्सित किया जा रहा है। शहरों के शोट यवब अनुसंधान केयंबरों को अकाद्मिक संस्थानों, उध्योगों और स्टाटप्स के साथ जोड़ा जा रहा है। देश की नर्ट उपने सम्मुधन में उन्होंने कृतिम बुद्धिमत्ता, विशाल आकड़ा आकलर, यंत्रिक सींख, साइबर भौत्र की विवस्था, अनुवाइंचकी तथा विदुद चालिक वहानों जैसी आगामी चुनोंती का सामना करने की आवशक्ता पर भी जूर द बोस आर्काइव तथा संग्राले का भी उधाटन हुआ, इसके अलाबा प्रसिद विग्यानिक प्रोफेसर स्येनर राओ ने पानी के फोटो रसाइनिक, उश्मा यांदुकी तथा विदुद रसाइनिक विखिटन पर जन्ग एक्षान दिया 125 में गोश्काट के उखलक्ष में, SNBOS Nation Center for Basic Sciences आने वाले सब्ताहों में कई अन्य कारिकरब आयोजित करेगा इनके अत्रिक्त 26 से 30 मर्च तब 2001 में भौतिक विख्यान के नोबल पुरुस्कार से सम्मानित भोश्गें केटरले के व्यक्षान आयजित किये जाएंगे जो अब भी क्वांटम भत्की का आधार है पूरी दुनिया इस महान विभूतिक के करतग है जुनों में भौतिक विख्यान को नई दिशादी